नमस्कार ओम शान्ति एकवपीस में आप सबका हार्दिक स्वागत है जून के महिने की पहचान होती है बच्चों की स्कूल से छुटियां, गर्मी की लू, आम की बहार और मौनसून से जून महा में अब तक पीस न्यूस से 255 समाचार प्रसारित हुए जिन में से हमारी रिसर्च टीम ने तीन समाचारों को चुना, जिनकी गूंच बहुत अधिक रही इनी पर आज हम चर्चा करेंगे ये हैं बिहार विधान सभा एवं प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी इशोरियो विश्यो विद्याले के संव्त तत्वाधान में तनाब मुक्त जीवन जीने की कला विशेपर कारिक्रम परमात्मा का सत्य स्वरूप विशेपर शांतिवन में पांच दिवसिय अखिल भारतिय संत सम्मेलन के उधगाटन सत्र में संस्था के मुख्य प्रशासी का राजियोगिनी दादी रतनमुहिनी और देश भर से हजारो संत महामंडलेश्वर शामिल और ब्रिटेन में ब्रह्मा कुमारी सेंटर लिसेस्टर में महरानी कुईन एलिजबेट द्वारा राजगदी संभालने के सत्तर वर्श पूरे होने पर प्लैटिनम जूबली समारो मनोविग्यान की एक शाखा है सकारात्मक मनोविग्यान सकारात्मक मनोविग्यान का उदेश जीवन में सबसे खराब चीजों के मरम्मत के साथ सकारात्मक गुनों का निर्मान करना होता है पीस न्यूज इसी दिशा में कारे कर रहा है व्यक्तिकत स्तर पर सकारात्मक मनोविज्ञान का शेत्र मुल्लेवान व्यक्ति परक अनुभव के बारे में है कल्यान, संतोष, संतोष्टी, आशा, खुशी, प्रेम, साहस, पारसपरिक कौशल, संदर, ब्रिर्टा, शमा, आध्यात्मिक्ता, उच्प्रतिभा और ग्यान उनमें बल प्रदान करता है 16 जून को बिहार विधान सभा के सेंटरल हॉल में प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईशुरयो विश्य विध्याले एवं बिहार विधान सभा के संयुत्त तत्वाधान में तनाम मुक्त जीवन जिने की कला विशे पर कारिक्रम आयोजत किया गया जिसके मुख्य वक्ता थी राज योगिनी ब्रह्मा कुमारी उशादी थी बिहार विधान सभा के अध्यक्ष शिरी विजे कुमार सिन्हा बिहार विधान परिशद के कारेकारी सभापती शिरी अवधेश नारायन सिंग बिहार सरकार के सिख्षा मंतरी एवं संसदिय कार्य मंतरी शिर विजे चौधरी एवं बिहार विधान सभा के उपाध्यक्ष शिरी महेश्वर हजारी मुख्यती थी थे राजयोगनी उशादीदी ने तनाम मुक्त जीवन कैसे जिया जाए इसके बारे में सहज विदी बताकर राजयोग मेडिलेशन का अभ्यास कराया हम सभी को डिश्चार्ज बैटरी नहीं बनना है बहुत बड़ी रिस्पॉंसिबिलिटी आप सभी के उपर है और इन बड़ी रिस्पॉंसिबिलिटी के साथ अगर चार्ज बैटरी बन करके चले हर बात को नेगेटिव परस्पेक्टिव भी होता है और पॉजिटिव परस्पेक्टिव भी होता है अगर नेगेटिव परस्पेक्टिव को अपनाया जाए तो शाहिद सबका तनाव बढ़ जाएगा इतना ही नहीं लेकिन ये हमारी बैटरी को बहुत ज्यादा ड्रेन करेगा क्योंकि इतने नेगेटिव विचारों का निर्मान करना पड़ेगा लेकिन पॉजटिव परस्पेक्टिव अगर अपनाया जाए तो शाहिद सारी सिच्वीशन को ही हम चेंज कर सकते हैं और आग सारे संसार के लिए एक ऐसा उदाहरंग तयार कर सकते यहां बिहार की असेंबली ऐसी है जहां कोई भी बात अगर आती है तो उसको पॉजटिव परस्पेक्टिव के साथ लिया जाता है जिससे उन्नती होती है, डेवलप्मेंट होता है और उसी से जीवन के अंदर सुक शान्ति बनी रहती है राजयोगिनी ब्रह्मा कुमारी संगीता दीदी ने इस संस्थान के 85 वर्षों के सफर का जिकर करते हुए हर वर्ग को इस ज्ञान और योग से जुड़ने के लिए 20 प्रभाग के बारे में जानकारी दी बम्मा कुमारी स्वर्य विश्र विद्याले की एक सहभागी संस्था है राज योगा एजुकेशन एंड रिशर्च फाउंडेशन और इसके अंतरगत हमारे 20 विंग्स हैं अपने अनुभव के आधार पर ये बात कह सकता हूँ के राजनितिक शेत्र में काम करने वाले जो कारिकरता निरंतर योग करते हैं प्राणायाम करते हैं अध्यात्म के मार्ग पर चलते हैं जिनके मन का अध्यात्मिक प्रशिक्षन हुआ है वे उन राजनिताओं से बेहतर प इनिशेटिव का हिस्सा बना प्रजापिता प्रह्मा कुमारी इश्वरिय विश्वविध्याले यह अभिनंदन का कारे है और यह इस तरह के प्रशिक्षण वो निरंतर होने चाहिए, सब विदानसबाओं में होने चाहिए, सब सांसदों के भी होने चाहिए और साल में दो ब पंजाब से आचार अर्विन मुनी जी, आंदर प्रदेश से शिरी यगनवालक्य, राजा श्रमम के पीठा दिपती शिरी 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 कृष्ण चर्नानंद भारती जी, मुंबई से सन्यास आश्रम के महामंडलेश्वर शिरी प्रेमानंद गिरी जी, व्रिंदावन से शंक शक्ति आश्रम के महामंडलेश्वर शिरी शिरी एक हजार आठ स्वामी राज शेकरा नंद जी शामिल हुए। सत्य स्वरूप विशेक को लेकर आयोजित किये गए इस संत समागम की सफलता के लिए देश के प्रधान मंत्री शिरी नरेंद्र मोदी जी द्वारा भेजे गए शुब कामना संदेश को दिखाये गया और उसके पश्चात मंच पर उपस्तित बुद्धी जीवियों ने जैसे जैसे कदम से कदम आगे बढ़ता है उस वय तो प्रभू की याद में डूब जाता है हर जगा में भगवत-गीता प्रचार हो रहा है लेकिन यहां पर भगवत-गीता आचरन हो रहा है परमात्म का अम्स एक आदमी साथ साल उमर तक एक परिवार को पिता जीता एक घर का पिता जीता साथ साल का बाद में विश्व पिता जी बना है वही पजापिता प्रमा है सब ने अपनी अपनी बात प्रतिपादित की किसी ने किसी देवता को प्रतिपादित किया किसी ने किसी देवता को प्रदिपादित किया, किसी ने निराकार को स्विकारा, किसी ने साकार को स्विकारा लेकिन ये ब्रह्म कुमारी संप्रदाय ऐसा है जिसने आज तक किसी का खंडन नहीं किया सब की पुष्टी जहां होती है वो ये संप्रदाय आईए सुनते हैं इस संबन में धार्विक प्रभाग के मुख्याले संयोजग वीके रामनात ची से उनके विचार ब्रह्मा कुमारिस क्या है इश्वरिय विश्विध्याले क्या करता है तो समझे मानों नहीं हर एक को अधिकार है कि आप अपने धर्मन तेक अनसार चलो तो यह इनकी मान्यता है हर एक को अधिकार है स्पृिच्वालिटी इस नॉट बाइफोर्स बाइविल स्वा इच्छा से चलने का रास्ता यह लक्ष रख करके अपनी बात भी स्पस्टो उनकी बात भी स्पस्टो हम दसे गुलदस्ते में एक ही फूले होते हैं पते भी है फूले सब वेराइटी है हम सब मिलके एक है य इस लक्ष से एक कॉइंफरेंस रखाता है और उसकी सफलाता भी देखा आपने भी सुना हर एक संत ने अपने अपनी बात बताया जैसे एक बुद्धिष्ट था उन्हेंने बहुत अच्छी बात बताया कि यह कप से चलता आ गया है अगर यह समस्ता सव साल पहले आती थी ना आपके भारत को पुलिस की जरूरत थी ना आपके भारत को अदालत की जरूरत थी संत समारों के अंत में कुछ विचारबिंदू ऐसे भी आये होंगे जिन पर सभी के सभी जो है अपनी माननेता रख रहे थे तो उसमें क्या सुझाव आए और भविश्य में उन सुझावों को किस प्रकार से आप देख पा रहे हैं किसी ने भी एक भी विपरीत भाषा यूज ने किया कोई भी प्रश्ण ने पुछा कोई भी बात इतने सुझाव के बात एक व्यक्ति ने भी ने लिखा ऐसे एक दो साल पहले ग्यान सरोर में भी था सबके मैंने फीड़बैक पड़ा अब इदर फीड़बैक नहीं आया लिखा दिया नहीं था तो वहां कहा था भगवान की संस्ता है वो चला क्या उनको हम कोई आदेश या हम कुछ बता सकते हैं क्या वो जो कहता है वो यथार् उस कंद्र कोई सुजाव हम देने योग यह नहीं है ऐसे लिखा था किसी कोई करेक्षिन कोई कुछ भी नहीं बता एक नहीं क cheuk यह सुधार होना चाहे यह होना चाहे यह है इसे होना चाहिए, तो ऐसे एक भी सुजाव अब भी तक, इस इतने संता इतने लोग मिले भी, किसी ने कोई सुजाव ने विया, कोई कमेंट्स ने किया, जो है बहुत अच्छा है, और ऐसा सारे भारत में अब भी तक किसी ने ने किया, सबी संतों को एक मँच पर बलाओ, और सबी एक मत भी हो, और सबी ने महिमा किया, किसी ने विरुधा भाल्स, ऐसा नहीं बुलना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए, ये एक भी किसी ने भी आज तक मेरे कान में अभी तक नहीं आया ब्रिटेन की महाराणी कुईन एलिजबेत के राजगर्दी संभालने के सतर वर्ष पूरे होने पर ब्रिटेन में चार दिनों का प्लेटिनम जुबली समारों मनाये गया आज कुईन एलिजबेत द्वित्य 96 वर्ष की हैं जब वे महज 25 वर्ष की थी तब उनकी ताजबोशी की गई थी महाराणी एलिजबेत का प्लेटिनम जुबली का जश्न पूरे देश में मनाये गया प्लिसेस्टर स्टेथ ब्रहमा कमारी सेंटर में भी उनकी प्लेटिनम जुबली मनाये गयी UK और Commonwealth की समवैधानिक महाराणी कुईन एलिजबेत को राजकत्ति संभालने के सत्तर वर्ष पूरे होने पर पूरे ब्रिटेन में चार दिनों का प्लाटिनम जुबली समहारों मनाये गया कोईन अलिजबेत दुतिये 96 वर्ष की है जब वह महस 25 वर्ष की थी तब उनकी ताजबोशी की गई थी आज वो इस गद्धी को सबसे ज्यादा वक्त तक संभालने वाली हस्ती है जैसा कि हमने बताया महारानी अलिजबेत का प्लाटिनम जुबली का जश्न पूरे देश में मनाये गया इसी की चलते ब्रह्मा कुमाईरिस और्गनाइजेशन और सिख वेलफेर एंड कल्शर सोसाइटी के सयोग से लेस्टर स्थित ब्रह्मा कुमाईरिस सेंटर में भी उनकी प्लाटिनम जुबली मनाये गी जिसमें लेस्टर शेर के पदाधिकारियों समेट कई धर्मों और संगठनों के प्रतिनिध्यों ने शिर्कत की जिनका सीनियर राजयोगा सिस्टर बीके गूपी, बीके मौरीन, बीके इंदु और बीके सुकांदी ने स्वागत किया हामनी हाउस में आयजित हुए इस प्रोग्राम की शुरुवार कुईन अलिजाबेद के लेस्टर दौरों के दौरान की सुन्दर जल्गियों के वीडियो से हुआ इसके बाद लेस्टर शेर के उच शेरीफ महमूदा ड्योक ने कुईन अलिजाबेद दौते से अपने मुलाकात के पलों को याद करते हुए अपनी सुन्दर अनुभव सुनाए that the people, her people, wherever they are in the crowd, at the back, they can see her, she stands out and she always, always looks amazing and I'm sure you'll all agree with me about that. महमूदा ड्योक के अनुभव साजा करने के बाद, बेरोनेस सेंटी वर्मा, बर्मेगम के काउंसर जन्रल हितेश सकसेना, लेस्टर शेर के पुलिस कमिशनर रूपर्ट मैथ्यूस समेत, कई दिगज हस्तियों ने महरानी कुईन अलिजाबेद की प्लाटिनम जूबली के प in the government. So it is, and it is a great honour because she is, as you see her, she's incredibly clued up on everything. And the first time you ever meet somebody like Her Majesty, you think, what am I going to say? But you know, you don't need to because she's already got it. She knows that you're going to be nervous. So she's already ready to speak with you. In the program, Interfaith leaders ने समाजी एकता को बहाल रखने के लिए, कई मैत्वपुन बातों की और सभी का ध्यान किचवाया. Let's celebrate our commitment to unity and diversity. In the Queen, I see that picture of unity. And I think we're all proud to be part of this celebration. And I wish long life, happy and healthy life to our beloved Queen. We give thanks to God. We give thanks to Her Majesty for being that beacon of courage, of high living and of love and faith and hope for all of us. 140 देशों में व्याप, ब्रह्मा कुमारी संस्थान, सभी देशों की गवर्मेंट के साथ मिलकर, स्प्रिच्चुलिटी और राज्यूगर मेडिटेशन के प्राक्टिकल अप्लिकेशन का प्रचार प्रसार कर रही है. जिसका जीता जाकता उधारन है, लेस्टर के हाममनी हाउज में आईजित हुआ ये प्रोग्राम, जिसमें सिर्फ गवर्मेंट के उच्पदादीकारे ही शामिल नहीं हुए, बलकि दिगज, इंटरफेट, लीडर्स भी शामिल हुए, और समाजिक सद्भाव बनाए रखने के लिए, खुले दिल से अपने महत्वपुन सुझाव फ्यक्ति किये. अगले अंक में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार, ओम शांती.